Kanpur Test match में India की टेस्ट विक्ट्रीज में एक बहुत बड़ी जीत कंसीडर करता हूं, बहुत ऊपर है ये जीत। अब बड़े लोग कहेंगे जी Bangladesh के अगेंस्ट जीते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। देखें, अगर आपने ये टेस्ट मैच किसी क्रिक इन्फो, क्रिक बज या किसी ऐप पे आपने फॉलो किया है ना, तो आपको समझ नहीं आएगा। लेकिन अगर आपने ये टेस्ट मैच देख लिया और आपने इंटेंसिटी देखी है, आपने इंटेंट देखा है, आपने प्रॉपर बैठ के बारिश के दिनों में या जब बारिश नहीं हो रही थी, मैच शुरू नहीं हो पा रहा, ग्राउंड इतना कोई रेडी नहीं था, ड्रेनेज सिस्टम ख़राब था, अगर आपने बैठ के इंतज़ार किया, यानी आपने पाँच दिन, एक तो बॉयज़ ने ये मैच खेला ना, इंडियन बॉयज़ ने, फैंस ने भी मैच खेला है, अपने घर बैठ के इंतज़ार किया है लड़कों के साथ कि यार अब मैच शुरू होता है, अब मैच शुरू होता है, और वो सारी जो तकलीफ से गुजरे हैं सब, और उसके आखिर में जो रिजल्ट मिला और जिस तरह रिजल्ट मिला वो मैटर करता है। ये टेस्ट मैच India के अलावा कोई अगर दूसरी टीम, शायद इंग्लैंड है जो ऐसे टेस्ट मैच जीत जाती है, या जिनके अंदर ऐसे टेस्ट मैच जीतने की सलाहियत मौजूद है, स्किल मौजूद है, इनके अलावा दुनिया में ऐसी कोई टीम नहीं है जो ऐसे टेस्ट मैच जीत सके। इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस पे अभी हम बात करते हैं, लेकिन वो सेकेंडरी चीज़ है। पहले team performance, team as a unit होके खेली, किसी ने आके अपने सेल्फिश गेम नहीं खेली, किसी ने आके अपने सौ की कोशिश नहीं की। और थोड़ा सा प्रेशर मुझे लगता है गौतम गंभीर के दिमाग में था, वो श्रीलंका की सीरीज हारना, मतलब वो एक अच्छा स्टार्ट नहीं था, कोई तवक्को नहीं कर रहा था, मतलब थोड़ा सा टफ टाइम था गौतम गंभीर के ऊपर मेंटली कि यार मुझे एक ऐसी चीज करनी है अपनी कोचिंग में जो लोग कहें कि यार ये जीजी का दौर शुरू हो गया, वो अब मौका है। ये उनकी सोच ही थी, भारत के थिंक टैंक था ये पूरा कि हमें ये टेस्ट मैच जीतने की तरफ जाना। बातें क्या हो रही थी यार, अब डब्ल्यूटीसी का सिनेरियो क्या होगा वगैरह वगैरह, कानपुर को टेस्ट मैच नहीं मिलना चाहिए, मतलब बड़े लोग ना डिफेंड करने आ जाते हैं, लोग इस असलियत से भागते हैं कि Kanpur Test match में ऐसे बहुत मौके थे जहां पे मैच शुरू हो सकता था, बारिश रुकी हुई है, लेकिन ड्रेनेज सिस्टम इतना खोखला था, इतना गंदा था कि कवर्स ही नहीं हटाए गए। लेकिन चलो आज हमने उस पर बात नहीं करनी, लेकिन आपको क्रेडिट देना पड़ेगा इंडियन टीम को जिस तरह से वो ये टेस्ट मैच जीते हैं। मतलब Bangladesh को उन्होंने झिझोर के जगाया कि आप भारत में हैं, आप I am sorry to say Pakistan में नहीं है। आप अंदाज़ा करें Bangladesh का Bangladesh किस तरह एक्सपोज हुआ है इस पूरी सीरीज में। मैं सुबह जब India ये मैच जीती है तो मैं ये सोच रहा था कि कितनी गंदी Cricket पाकिस्तान खेला है कि Bangladesh जीत गया उनसे। मतलब आप अंदाज़ा लगाएं, वो ये टेस्ट सीरीज शुरू होने से पहले ना, India Bangladesh की टेस्ट सीरीज शुरू होने से पहले हम अक्सर इस पे बात करते थे कि क्या Bangladesh टफ टाइम देगी India को। तो मैं एक बात हमेशा करता था इस सीरीज से पहले कि अगर किसी टीम ने पाकिस्तान को हराया ना, तो हमें ये नहीं पता कि उस टीम का इसमें कितना क्रेडिट है, क्योंकि पाकिस्तान इस टाइम अपनी दुश्मन खुद है। अनफॉर्चुनेटली मुझे बड़ी तकलीफ हो रही है ये कहते हुए, बड़ी पेन है मुझे इस चीज की कि पाकिस्तान हर मैच में अपने आप के साथ मुकाबला कर रही है कि जी हमने पिछले मैच में गंदी Cricket खेली थी, चलो अब इससे भी नीचे चले जाते हैं हम। हम पहले सोचते हैं कि चलो यार जिम्बाब्वे ने हरा दिया, चलो यार ठीक है एक आधी दफा हो जाता है, अफगानिस्तान हरा देता, यूएस, खैर तकलीफ है उन चीजों की, लेकिन मैं एक कंपैरिजन कर रहा था कि Bangladesh जिसको India ने हिलने नहीं दिया, वो Bangladesh जो पाकिस्तान को हरा के गई उसको India ने दो दिन के अंदर फारिग किया। उनको बता दिया है कि ये है आपकी हैसियत हमारे सामने। India ने Bangladesh को बताया कि आप हमारे पाए की टीम नहीं है भाई, हमें सिर्फ दो दिन चाहिए आपको साइड पे करने के लिए। टेस्ट मैच तो पांच दिन का था, हमें दो दिन चाहिए बस। और ये बड़ी टीम्स की निशानी है। कंडीशन मुश्किल थी, टफ थी, बारिश है, मैच शुरू नहीं हो रहा, अब जी ड्रॉ होगा, कोई इंटरेस्ट नहीं है, पूरा मैच बना दिया इंडियन टीम ने। उनका लोएस्ट स्कोर था वो हिस्ट्री का टेस्ट का जब उन्होंने डिक्लेयर किया, मतलब टेस्ट मैच एकदम उसमें जान आ गई। और वो चाहते थे डे फोर में कि एंड में आधा पौना घंटा हमें ना बॉल मिल जाए। मैंने कल भी आपको बताया था कि टेस्ट मैच के आखिरी आधे पौने घंटे में दुनिया का कोई भी बैटर हो, चाहे वो सचिन तेंदुलकर है या विराट कोहली है, उसकी टांगे कांपती हैं आखिरी आधे पौने घंटे में, क्योंकि तब उसका मुकाबला बॉलर के साथ बाद में होता है और पहले प्रेशर के साथ होता है। और वो जो प्रेशर है ना दिन के आखिर का, उसमें बड़े बड़े बैटर्स फ्लॉप हुए हैं और उसमें Bangladesh की विकेटें गिरनी ही गिरनी थी। कोई उन्होंने नाइट वॉचमैन भेज दिया, उसने भी बेवकूफी कर दी, हसन महमूद ने आके हिट मारने की कोशिश वो कर रहा है, लेकिन वहां पे ये कोई प्रॉपर बैटर भी भेज देते ना, उसने भी आउट हो जाना था, क्योंकि वो बड़े बड़े फ्लॉप हो गए हैं। Yashasvi Jaiswal जितनी इन्वेस्टमेंट उनके ऊपर की गई है और जिस तरह से वो उभर के ऊपर आए हैं, बड़े हम्बल बैकग्राउंड से हैं और ज़्यादातर क्रिकेटर्स जो बड़ा नाम बनाते हैं वो हम्बल बैकग्राउंड से ही होते हैं। बहुत एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने, क्योंकि नीचे से मेहनत करके एक एक दिन गिन के, मतलब क्या दिन होते हैं, आपके पास खाने के पैसे नहीं होते, आपके पास पीने के पैसे नहीं होते, फिर आप दुनिया की सबसे बड़ी टीम का एक इम्पॉर्टेंट मेंबर होते हैं। तो आपको मेहनत का फल मिलता है। मेहनत अगर आप करते हैं उसका फल आपको मिलता ही मिलता है, चाहे आपको जितना मर्जी देर बाद मिले। यशस्वी ने आपको ज़्यादातर अब दिखाना शुरू कर दिया कि उनके अंदर वो सलाहियत मौजूद है, उनके अंदर वो स्किल मौजूद है। दोनों इनिंग्स में, इस पूरे टेस्ट मैच में एज ए करेक्टर, वो बड़ा उनका एक करेक्टर आपको दिखा कि यार ही वांट्स टू कंट्रीब्यूट, वो टीम की विनिंग कॉज में एक इम्पॉर्टेंट मेंबर बनना चाहते हैं। मैं कहीं पर रैंडमली स्टैट पढ़ रहा था अभी आते हुए, ड्राइव करते हुए, मुझे अब एग्जैक्ट वो स्टैट याद नहीं है, कुछ ऐसा था कि दोनों इनिंग्स में सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट इससे पहले सहवाग का था, अब यशस्वी का है, कुछ ऐसा था, मैं गलत भी हो सकता हूँ, कुछ ऐसा रैंडम स्टैट मैंने आते हुए ना जल्दी जल्दी में स्क्रॉल डाउन करते हुए पढ़ा। तो नाम देखो किसके साथ जुड़ा है, सहवाग के साथ, जो बहुत ऊपर बैठे हुए हैं indiancricket में। और मैं जब साउथ अफ्रीका की सीरीज में यशस्वी ज़्यादा इंप्रेस नहीं कर पाए तो मैंने तब भी कहा था कि मुझे बहुत इंतज़ार है उस दिन का जब यशस्वी या शुभमन जैसे प्लेयर, जो यंग प्लेयर हैं, ये ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका जैसी कंडीशन में परफॉर्म करना शुरू करेंगे। और ये करेंगे डेफिनेटली। अगर आप यहाँ पे कर सकते हैं तो डेफिनेटली वो भी दिन दूर नहीं है। So I am really looking forward कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो कि अभी थोड़ा सा दूर है, उसमें कैसी परफॉर्मेंस होगी, स्पेशली यशस्वी की। और वहां पे अगर ये कामयाब हुए तो मैं ज़्यादा सरप्राइज नहीं होऊंगा, क्योंकि इस टाइम ऑस्ट्रेलिया तैयारी ऋषभ पंत की कर रही है, लेकिन देखना ये होगा कि आउट ऑफ सिलेबस कहीं Yashasvi Jaiswal ना आ जाए। क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में आप देखें वो प्लेयर कामयाब होता है जो बहादुर है, जो ऑस्ट्रेलिया को आंखें दिखाता है। और यशस्वी के बारे में ये स्टैट भी है कि वो हर चौथी बॉल पे चौका लगाते हैं टी ट्वेंटीज में। सो आपको पता लगता है कि यार ये खेलने आया है या रन्स करने आया है। और जब आप रन्स करने की इंटेंसिटी से आते हैं ना, आप ऑपोजिशन को बैकफुट पे करते हैं।
Ashwin ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इस टेस्ट मैच में, बल्कि इस पूरी सीरीज में Ashwin की वो एक पार्टनरशिप वो बहुत क्रूशल थी Jadeja के साथ। Jadeja ने भी इस टेस्ट मैच में 300 विकेटें ली, उस पर आते हैं अभी, लेकिन Ashwin इंडियन टीम के लिए एक बहुत बड़ी एक सुकून की चीज़ है। जहां पे मुश्किल है Ashwin को बॉल दे दो, जहां पे मुश्किल है Ashwin संभाल लेगा बल्ले के साथ। यानी एक ऐसा बंदा जो प्रॉपर टीम मैन है कि एक ऐसा बंदा जिसको नजर नहीं आता वो भी यकीन कर लेगा कि यार आई ट्रस्ट ऑन Ashwin. इतना सादा, ईमानदार और अच्छा क्रिकेटर India को बहुत अरसे से सर्व कर रहा है। और बीइंग ए Cricket फैन बड़ी खुशी होती है Ashwin को देख के। उनकी यूट्यूब वीडियोस ऑब्वियसली हम सब देखते हैं, मैं तो उनकी कोई वीडियो मिस नहीं करता। आपको एक न्यूट्रल ओपिनियन हमेशा मिलती है। India में आपको पता है ना, बहुत ज़्यादा क्रिकेटर्स कभी पाकिस्तान क्रिकेटर्स को खुल के खुल के उनकी तारीफ नहीं करते। स्पेशली ये जो एक्टिव क्रिकेटर्स हैं वो कभी तारीफ नहीं करते। मतलब जस्ट इमेजिन अगर शाहीन ने पांच आउट किए हैं तो बुमराह की तरफ से ट्वीट नहीं आएगा, अगर बाबर ने सौ किया तो विराट की तरफ से ट्वीट नहीं आएगा। एक एक एग्जाम्पल है, ऐसा नहीं होता। एक ही प्लेयर है जो ये करता है, वो Ashwin है। यासिर शाह ने अच्छा परफॉर्म किया है, फलां ने किया है, ढिमका, जिसने मर्जी परफॉर्म किया है, Ashwin का ट्वीट आ जाता है कि ये बड़ा एक्साइटिंग टैलेंट है, क्योंकि वो न्यूट्रल होके Cricket देखता है, उस पर किसी चीज़ का प्रेशर नहीं है। हमने कल भी बात की थी डिटेल में Ashwin के बारे में, कल डे फोर वाली वीडियो आप जाके देख सकते हैं। Jadeja ऑब्वियसली मुझे पता है आप बुमराह का इंतजार कर रहे हैं, उस पर भी आते हैं अभी। Jadeja मैं हमेशा कहता हूं कि उन कंडीशंस का प्लेयर है जहां पे कोई काम नहीं करता, वहां पे Jadeja काम करता है। और अनफॉर्चुनेटली मैंने कल भी बात की थी कि अनफॉर्चुनेटली Jadeja को आज तक indiancricket ने उतना क्रेडिट नहीं दिया जितना वो डिजर्व करते हैं। अगेन कोई आके मुझे ये ना कहे कि नहीं क्या बात कर रहे हो, उसको तो बहुत क्रेडिट जाता है, उसको हमेशा पजीराई मिलती है, तारीफ मिलती है, लेकिन इतनी नहीं मिलती जितना वो डिजर्व करता है। Very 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 handy allrounder Ravindra Jadeja, proper team man. और मुझे उनकी फील्डिंग का, मैं उनका बहुत बड़ा फैन हूँ कि फील्डिंग को वो आगे जो इंडियन टीम की एक लेगेसी है युवराज सिंह, कैफ वगैरह की, उसको ये आगे लेके जा रहे हैं। सुरेश रैना भी ऑब्वियसली इसमें आते हैं। बाय द वे आपका फेवरेट फील्डर कौन है इंडियन टीम में आज तक, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। जसप्रीत बुमराह, मतलब छोटा मुंह बड़ी बात, हमारी जनरेशन के सबसे बड़े बॉलर हैं। मैंने अक्सर जसप्रीत बुमराह के बारे में आपको ये बताया है कि आप अगर द ग्रेट वसीम अकरम से ये कहें ना कि जसप्रीत बुमराह का आपके साथ मुकाबला है, तो वसीम भाई इस चीज़ का माइंड नहीं करेंगे। ये बहुत बड़ी बात है। जसप्रीत के अलावा आप पूरी दुनिया में किसी बॉलर का कंपैरिजन नहीं कर सकते वसीम अकरम के साथ, और बनता भी नहीं है। मैं ये भी नहीं कह रहा कि जसप्रीत बुमराह का कंपैरिजन बनता है, लेकिन ऐसी सोच आना शुरू हो गई है। यही बहुत बड़ी बात है कि जसप्रीत की कंपैरिजन की सोच आ, मुझे गूज़बम्स आ रहे हैं ये सोचते हुए यार कि जसप्रीत की कंपैरिजन की सोच आना शुरू हो गई है द ग्रेट वसीम अकरम के साथ, तो वो किस पाए का बॉलर बनता जा रहा है। मेरी दुआ है कि हमें बहुत ज्यादा साल देखने को मिले जसप्रीत बुमराह के टैलेंट के। मतलब कम से कम अगर उनकी दो तीन साल की Cricket है पीक की Cricket, तो मेरी दुआ है कि हमें पाँच छह साल उनके मिले। बड़ा मुश्किल होता है फास्ट बॉलर के लिए, एक छोटी सी इंजरी और फारग। मेरी दुआ है कि वो ना आए, बिकॉज हमने बहुत Cricket मिस की है। And believe me, being a cricket fan, I want to see quality players. मुझे नहीं फर्क पड़ता कि वो कौन सी टीम से खेल रहा है, मुझे क्वालिटी प्लेयर्स को देखने का मजा आता है जो चैलेंज लेते हैं। अब बेन स्टोक्स है ना, ऐसी की तैसी फेर देता है, ऐसे मैच जितवाता है कि आप कहते हैं यार बंदा तो बेन स्टोक्स है। विराट कोहली है, वो ऐसे मैच जितवाता है कि दूसरा अपना सर पकड़ के बैठ जाता है कि यार इस मैच के तो चांसेस ही दो परसेंट थे और कोहली यहाँ से मैच निकाल गया। तो हर टीम में एक दो ऐसे प्लेयर हमेशा कुछ सालों के बाद आते हैं जो अपनी लेगेसी बनाते हैं और छोड़ के जाते हैं। And Jasprit Bumrah is an inspiration आने वाली कई जनरेशन के लिए। इनका नाम indiancricket में गोल्डन लफ्जों में लिख दिया गया है। मैं उस दिन का इंतजार कर रहा हूं जब किसी स्टेडियम में जसप्रीत बुमराह के नाम का स्टैंड बने। अभी किसी इंटरनेशनल स्टेडियम में भारत, भारत के जसप्रीत बुमराह के नाम का स्टैंड है? I don't think so. सिर्फ कोहली का है ना दिल्ली में, जसप्रीत का नहीं है, लेकिन होना चाहिए, वो डिजर्व करते हैं। मैं हमेशा कहता हूं अगर विराट कोहली इंडियन टीम की बैटिंग की रीढ़ की हड्डी रहे हैं कई साल तक, तो जसप्रीत बुमराह बॉलिंग के लीडर रहे हैं। कैप्टन Rohit sharma, मेरा ख्याल है ये जो उनके एंडिंग ईयर्स हैं, अब ऑब्वियसली Rohit sharma की कप्तानी के आखिरी साल हैं, एक दो, एक दो भी नहीं शायद, बिल्कुल अपने आखिरी टाइम में है, शायद ये उनका सबसे अच्छा टाइम पीरियड जा रहा है जहां पे सब, अच्छा बड़ी कंट्रोवर्शियल बात करने लगा हूं, जहां पे सब उनकी इज्जत करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि पहले उनकी कोई इज्जत नहीं करता था, नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, पहले भी Rohit sharma के सब बड़ी इज्जत करते होंगे, वो टीम के सीनियर प्लेयर हैं, लेकिन अब Rohit sharma T twenty world cup जीतने के बाद जिस मुकाम पे बैठ गए हैं, जो उनका ह्यूमर, जो उनका एक कंफर्ट लेवल तमाम प्लेयर्स के साथ अब दिखता है, तो सब बड़ा खुल के रिस्पेक्ट करते हैं। पहले भी करते होंगे, समझ रहे हैं ना आप मेरी बात, पहले भी करते होंगे वो रिस्पेक्ट, लेकिन अब Rohit sharma जहां पे जाके बैठ गए हैं indiancricket में, वो बहुत ऊपर की जगह है। और उसमें आपको नजर आता है कि यार सब कहीं ना कहीं उन जैसा बनना चाहते हैं। आपको याद होगा जब रोहित और विराट कोहली इंडियन टीम में पक्के हुए ना, तो इन दोनों में से किसी एक ने कप्तान बनना था। इंडियन टीम ने, बीसीसीआई ने उस टाइम विराट कोहली को आगे करने का सोचा कि ये हमें, ये हमें आगे लेके जाएगा। इसमें ऑब्वियसली एम एस धोनी को बहुत क्रेडिट जाता है। एम एस धोनी ने विराट कोहली को पहले ही बता दिया था कि तुम अगले कप्तान हो, और एम एस धोनी आपको पता है indiancricket में जो चाहते थे वो करते थे, एंड why not, बड़ी सर्विस है उनकी, और एम एस ने जो किया है वो हमेशा ठीक किया है। और आज इंडियन टीम जो फल खा रही है वो एम एस धोनी का लगाया हुआ है। ये जितने भी सारे पौधे हैं ये एम एस के लगाए हुए हैं इसमें। और उससे पहले एम एस का पौधा किसने लगाया है? सौरव गांगुली ने। तो एक बड़ी लेगेसी पीछे से चलती आ रही है ब्रेव लीडर्स की। कप्तान तो बड़े आ, आते जाते रहते हैं, बीच में चेंज होते रहते हैं, लेकिन अगर आपने एक लड़ी बनानी है, Sourav Ganguly, M S Dhoni, Virat Kohli specially in test format और online test format, and then Rohit sharma. अगले कप्तान India के फुल टाइम परमानेंट कौन आपको नजर आ रहे हैं? सूर्य कुमार यादव। सोच तो सब हार्दिक पांड्या का रहे थे, तो इसके बारे में भी आप मुझे अपनी ओपिनियन दे सकते हैं। बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा इंडियन टीम को, मिल गया होगा, और अब बड़ी अच्छी नींद आएगी, ऑब्वियसली आनी भी चाहिए। और आकाशदीप ने भी बहुत इम्प्रेस किया यार इस सीरीज से पहले। मैं तवक्को नहीं कर रहा था कि ये इतने अच्छे उभर के बाहर आएंगे। कंट्रीब्यूट पूरा किया है, टीम के प्लान के साथ खेले हैं, जहां पे चौथे दिन सारे हिट्टे लगा रहे थे, उन्होंने भी आगे दो छक्के लगाए हैं। तो आपको एक ऐसे बॉय लगता है वो कि यार ये हमारा प्लान रोकेगा नहीं, ये पूरा करेगा। और बॉलिंग भी बड़ी अच्छी की है। और ये बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी से पहले एक बड़ा अच्छा साइन है इंडियन टीम के लिए कि आपके पास सिराज के साथ एक ऐसा बॉलर एक और आ गया है जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं। और मेरा ख्याल है कि ये ऑस्ट्रेलिया जैसी कंडीशन में और ज़्यादा अच्छी बॉलिंग करेंगे। हमारे यहाँ तो सब कॉन्टिनेंट में फास्ट बॉलर के लिए कोई इतनी ज़्यादा अच्छी कंडीशन नहीं होती, लेकिन जो स्पेशली पर्थ का टेस्ट मैच है पहला, जिसमें अगेन मैं खुलेआम कहता हूँ पर्थ वाले टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया फेवरेट है। और मुझे नहीं लगता कि आप, ठीक है भारतीय होने के नाते आप ये कह सकते हैं कि नहीं नहीं भारत तो पर्थ में जीत लेगा, लेकिन पर्थ में जीतने के चांसेस शायद वन या टू परसेंट हैं। सो जब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की हम बात करेंगे, हम उस पर डिटेल में उसको कवर करेंगे। वाका में ऑब्वियसली ये मैच नहीं है मेरे ख्याल से, ये पर्थ स्टेडियम में है ना। तो पर्थ में ओवरऑल पर्थ की जो मट्टी है यार, वो नहीं समझ आती किसी के, वो आम बंदे की बस की बात नहीं है, वो ये ऑजी बड़ी मुश्किल से हैंडल करते हैं। तो खैर वो जब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी आएगी उस पर बात करेंगे। बहुत बड़ी जीत है इंडियन टीम के लिए एंड यहाँ से जो कॉन्फिडेंस मिलेगा ये आपको और बड़ी टीम बनने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा। वीडियो पसंद आए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो का लिंक शेयर कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।